नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप अपना बीसी सर्टिफिकेशन IIBF के द्वारा प्राप्त करते हैं, जो कि आरबीआई के नियमों के अनुसार है। तो आइए हम देखते हैं इसमें विभिन्न चरण और प्रक्रिया। तो इसके चार चरण हैं। सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन के बारे में बात करेंगे, उसके बाद आप एडमिट लेटर कैसे डाउनलोड करते हैं, इसके अलावा तीसरे में हम कैसे आप एग्जाम्स के लिए तैयारी करते हैं और आप कैसे एग्जाम में बैठते हैं। तो हम सबसे पहले रजिस्ट्रेशन की बात करेंगे। आपको रजिस्ट्रेशन शुरू करने से पहले अपने सभी डॉक्यूमेंट्स की स्कैन कॉपी रखनी है, जो कि आपकी 20 के बी, बीस के बी से अधिक का साइज नहीं होना चाहिए। फोटोग्राफ, सिग्नेचर या आईडी प्रूफ तीनों 20 के बी से कम होगी। इसमें आईडी प्रूफ में आप Aadhaar card, driving licence, election voter card या एम्प्लॉयर द्वारा इशू किया गया फोटो सिग्नेचर आईडी कार्ड भी हम ले सकते हैं। PAN card, passport. Online payment के लिए आप credit card, debit card, net banking का यूज कर सकते हैं। ये आप ध्यान रखिएगा कि आपके डॉक्यूमेंट्स 20 के बी से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। इससे ज़्यादा होंगे तो वो अपलोड नहीं होंगे रजिस्ट्रेशन के दौरान। IIBF आप टाइप करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट पेज में आपके ये साइट खुलेगी। इसके बाद आपको IIBF पे क्लिक किया तो होम पेज पे आएंगे। होम पेज पे आने के बाद BCBF tab पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको अप्लाई नॉन मेंबर पे क्लिक करना है। इसके बाद आपका ये पेज खुलेगा। यहाँ पे आपको if you have not registered click here to register पे क्लिक करना है, जैसा कि एरो में दिखाया गया है आपको। इस पेज पे खुलने के बाद अब आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी रेड स्टार में आपके ब्लैंक है उनको सभी पे सही सही जानकारी आपको डालना है। आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका हाउस नंबर, हाउस एड्रेस ये आपको डालना है। इसके बाद आपका जिला, शहर, state, pin code, date of birth, gender, आपकी क्वालिफिकेशन, इसके बाद ईमेल आईडी। ईमेल आईडी आपको सही सही डालनी है, क्योंकि जो भी IIBF से जानकारी होगी या एडमिशन लेटर, एडमिट लेटर, वो आपके इसी पे ही आएगा। अब आपका नेक्स्ट पेज में आपको ध्यान रखना है, choose file, upload your photo पे क्लिक करना है और आपको अपलोड होने का वेट करना है आपकी फोटो। इसके बाद आपका सिग्नेचर अपलोड करना है और आपको सिग्नेचर वेट करना है कि ये डिस्प्लेड हो। इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पे आपको ये देखना है, आपकी डिटेल्स दिख जाएंगी। आपकी फीस अमाउंट तब दिखेगी जब आप अपना सेंटर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपके नेक्स्ट पेज पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, इंग्लिश में देना है कि हिंदी में। इसके बाद सेंटर नेम सेलेक्ट करेंगे। सेंटर नेम सेलेक्ट करने के बाद आपका सेंटर कोड अपने आप आ जाएगा। इसके बाद आपको ये ध्यान रखना है कि आपको सिक्योरिटी कोड डालना है और I accept पे क्लिक करना है नीचे। इसके बाद आपको नीचे देखिए preview and proceed for payment. अगर आप अपने कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो बैक करके अपने डॉक्यूमेंट्स या कोई भी जानकारी को चेंज कर सकते हैं।
और अगर आपकी सभी जानकारियां सही हैं तो आप आगे ऑनलाइन पेमेंट पे क्लिक करेंगे और आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डन हो जाएगा। अब दूसरा हम बात करते हैं डाउनलोडिंग एडमिट लेटर पे। आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट लेटर एग्जामिनेशन डेट के 10 दिन पहले। आप अपने वेबसाइट जो IIBF की वेबसाइट है उस पे जाके अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के, या आपके ईमेल आईडी पे भी आप जो आपकी इंफॉर्मेशन आई है वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको एडमिट लेटर और आईडी प्रूफ लेके जाना है। तीसरा, प्रिपरेशन एग्जाम्स के लिए आपको क्या-क्या तैयारियां करनी है, ये आपको ध्यान रखना है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन मोड पे ही होगा। इसमें आपके 100 ऑब्जेक्टिव टाइप, जिनके चार आंसर होते हैं उनको हम ऑब्जेक्टिव टाइप्स बोलते हैं। इसमें आपका 100 मार्क्स का होगा। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, नकारात्मक चेकिंग नहीं होगी। इसके अलावा एग्जामिनेशन का जो टाइम होगा वो दो घंटे का होगा और इसमें पास होने के लिए आपको 40 नंबर 100 में से चाहिए। इसके बाद आपको ट्रेनिंग, आप अपना जो भी बीसी जो भी हैं आप अपना IIBF की साइट पे जाके आप सोर्स ऑफ मटेरियल में जाके देख सकते हैं। आप इसके अलावा सैंपल क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे उस साइट पे जाके। इसके अलावा लास्ट जो प्रोसेस है, आप एग्जाम्स में कैसे जाना है, तैयारी करनी है, आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे टाइम पे पहुंचना है, अपना एडमिट लेटर और फोटो आईडी साथ रखनी है, आपको सिस्टम पे लॉगिन करना है जो कि आपको एडमिशन लेटर में पासवर्ड दिया गया है उसी से ही आपको करना है। इसके अलावा जो भी आपकी कैंसिलेशन एग्ज़ाम, वो सारी चीज़ें आपके मेल आईडी पे आ जाएगी। इसके बाद आपका जो डिजिटल सर्टिफिकेट अगर आप पास होते हो तो आपके मेल आईडी पे आपको भेज दिया जाएगा। धन्यवाद।